नौकरी ना मिली तो लड़की कॉलेज के बाहर चाय बेचने लगी, दुकान के बाहर लिखा पीना पड़ेगा। आदाब नाजरीन, मैं Farha Jabeen Baseerat Online में आप सबका इस्तकबाल करती हूँ। नौजवानों के लिए नौकरियों का हुसूल कितना मुश्किल है, ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। जिधर देखो वो नौजवान बेरोज़गारी का शिकार हैं। ऐसे में कुछ लड़के और लड़कियां हार मान लेते हैं और परेशान होने लगते हैं, लेकिन ऐसे बहुत से नौजवान हैं जो हिम्मत नहीं हारते, बल्कि मुश्किल तरीन हालात में भी कुछ नया करने का सोचते हैं और करते भी हैं। बिहार की ऐसी ही एक लड़की प्रियंका गुप्ता है। ये एक ऐसी लड़की है जो नौकरी ना मिलने के बावजूद कुछ नया कर रही है और अपने साथ दूसरों को भी मुतासर कर रही है। एएनआई के मुताबिक प्रियंका गुप्ता ने इकोनॉमिक्स से ग्रेजुएशन किया है। उसके बावजूद जब उसे नौकरी नहीं मिली तो उसने कुछ अलग करने का सोचा। प्रियंका ने पटना के वुमेंस कॉलेज के सामने चाय का स्टॉल खोला। यही नहीं, लोगों को मुतासर करने के लिए उसने अपनी दुकान के बैनर पर एक बड़ी लाइन भी लिखी है। उसने लिखा है कि लोग क्या सोचेंगे, हम ये भी सोचेंगे तो लोग क्या सोचेंगे। एएनआई को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि मैंने 2019 में यूजी किया था, लेकिन पिछले दो साल तक Naukri Nahi Mili। मैंने प्रफुल्ल बिलौर से मुतासिर होकर ये काम शुरू किया है। वो कहती है कि चाय वाले तो बहुत हैं, चाय वाली क्यों नहीं हो सकती। जैसे ही प्रियंका की ये कहानी सोशल मीडिया पर वायरल हुई, लोगों ने अपने रद्द-अमल का इजहार करना शुरू कर दिया। लोग प्रियंका की ऐसी सोच की तारीफ़ कर रहे हैं। लोग कहते हैं कि कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता। कुछ लोगों ने उन्हें मुबारकबाद दी और कहा कि दूसरों को भी प्रियंका से तरगीब मिलेगी। अब ऐसा है नाजरीन कि चाय वाले प्रधानमंत्री बन जाते हैं और जो पढ़े लिखे हैं वो चाय बेचने पर आमादा हो रहे हैं। नाजरीन, इस तरह की ताज़ा तरीन ख़बरों को जो सुनने के लिए हमारे चैनल Baseerat Online से जुड़े रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, हमारे ट्विटर हैंडल को फॉलो कीजिए। शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।